बिजली के मुद्दे को लेकर भारती जंता पार्टी द्वारा कॉंग्रेस को कट घरे में खड़ा करने और भाजपा निताओं की ब्यान बाजी पर मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष नर्मदा परसाद प्रजापती ने कड़ा एत्रास जदाया है उन्होंने आरोप लगाया कि अपना मुद्दा बनाने के लिए भारती जंता पार्टी द्वारा बिजली गुल कराई जाती है विधानसभा द्यक्ष शीरी प्रजापती मध्य प्रदेश विधानसभा द्यक्ष बनने के बाद पहली बार शनिवार को सतना आए हुए थे विध्य चेंबर ओफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रिस भवन में आईजिस सम्मान समरों में भाज़वा को आड़े हाथ हो लेती हुए कहा कि जंता ने उन्हें 109 और हमें 114 की संख्या दी है इसलिए जंता का सम्मान करना चाहिए क्योंकि उस विजली खरीबने के लिए आपकी ये प्याले उट्रेक्स रगता है वो सरकात बे कर रही है वो विजली आप तक पहुंचना चाहिए लेकिन बीच में जो आउन्सोर्स के लगे लगे हुने हैं अगर वो ऐसा दो साथ कर रहे हैं तो आपके साथ बढ़ बड़ा कि इंदल कर दो सब्सक्राइब करना है कि मैं रगोता तो प्रैस वाले हों पर दिर्दा भी जोंतों पखनी क्या है सुबिदा देने के लिए रस्ता रोपना है तो जान बूच के करना भाई 114 आ रहे एक सुर्णों आ रहे जम्ता ने जाबों के स्वों पिया स्विकार करना जम्तानिस वपाए 114 एक सुर्णों सुर्णों करो क्यों ये चेद में भीएद कर रहे हैं क्यों ऐसे नातक कर रहे हो जो आप और हम जब आज में वाली क्लास में के पर्टे थे उस जवाने में बिल्ली डंगा उचलंगा पर देते उसी के चलंगा भुका लें थे वाय तब आपके जब आपकार की हंतर कर रहे हैं कि उसमें किसका है उसी जंता तब बुरा होगा है जिस जंता उनको भी मौटती है सिर्व अपना मुद्दा बनाने के लिए जिसली को अप्रवार